नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि डीकोड टोटल टेबलेट का उपियो किन कंडिशन्स में किया जाता है डीकोड टोटल टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और डीकोड टोटल टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि डीकोड टोटल टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में Decold Total Tablet को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है Decold Total Tablet का उपयोग Common Cold यानि सर्दी जुखाम के लक्षनों से राहत पाने के लिए किया जाता है जैसे नाक से पानी बहना, छींक आना, नाक का बंध होना, गले में ख्राश होना, खांसी होना आदी लक्षन सर्दी जुखाम होने पर हो सकते हैं इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में सर्दी जुखाम होने पर सिर्दर्द और बुखार भी हो सकता है डीकोर्ड टोटल टैबलेट बुखार और सिर्दर्द को भी ठीक करती है वैसे डीकोर्ड टोटल टैबलेट खांसी से भी रहत दिलाती है लेकिन यदि आपको खांसी फेफरों में इन्फेक्षन होने की वजह से आ रही है तो Decode Total Tablet infection को ठीक नहीं करती है दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नख भूले अब हम डिसकस करेंगे की Decode Total Tablet को कैसे लेना रेकमेंदेड होता है Decode Total Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है लेकिन Decode Total Tablet को खाली पेट लेने से कुछ व्यक्तियों में उल्टी आना उल्टी आने का मन होना और पेट में बेचैनी की समस्या हो सकती है इसलिए यदि किसी व्यक्ति को D-Cold Total Tablet को लेने के बाद उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में बेचैनी की समस्या होती है, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए D-Cold Total Tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है. 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को D-Cold Total Tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन D-Cold Total Tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको D-C से परामर्ष लेना चाहिए, और डॉक्तर की सलाह के बिना D-Cold Total Tablet को नहीं लेना चाहिए, अब हम दिसकस करेंगे की D-Cold Total Tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं, वैसे D-Cold Total Tablet की वजह से ज्यादातर व्यक्तियों में कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसंट व्यक्तियों D-Cold Total Tablet की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं, D-Cold Total Tablet की वजह से कुछ व्यक्तियों में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर्दर्द मुह में सूखापन, शरीर में ठकान होना, हलका हलका सिर्भूने का आभास होना और मींड अधिका सकती हैं, अब हम दिसकस करेंगे की D- D-Cold Total Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में D-Cold Total Tablet को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है, किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों को D-Cold Total Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, क्योंकि किड्नी की बीमा तो ऐसे व्यक्तियों के लिए D-Cold Total Tablet का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं D-Cold Total Tablet को ले सकती है या नहीं, प् स्तनपान करा रही महिलाओं को D-Cold Total Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को D-Cold Total Tablet को नहीं लेना चाहिए, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद, अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और अगर आपका डीकोड टोटल टेबलेट से संबंधित कोई प्रशन है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.